Hi everyone, hope everybody is doing good. स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप कुछ एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं आयरन फ्लाई में एंड वर्स्ट के सिनेरियो में भी आप आयरन फ्लाई को हैंडल कर सकते हैं। एंड वर्स्ट के सिनेरियो से मेरा मतलब क्या है, अगर मार्केट एक ही हफ्ते में चार या पांच ट्रेडिंग सेशन में 700 750 पॉइंट ऊपर चली जाए या 750 800 पॉइंट नीचे फॉल कर जाए, या तो एक तरफ की मूव हो या फिर वरना पहले मार्केट 250 से 300 पॉइंट ऊपर जाए फिर वहां से 850 पॉइंट फॉल कर जाए, मतलब जिगजैग मूव हो, दोनों तरफ की मूव हो, तो उन दोनों सिचुएशन को कैसे हम संभाल सकते हैं आज की वीडियो में हम वो देखने वाले हैं। वेल आयरन फ्लाई आपको मालूम है कि ये नॉन डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी होती है जिसमें अगर मार्केट साइडवेज रहती है then उसमें हमें बहुत अच्छा पैसा मिलता है and 70% of the time market हमेशा साइडवेज ही रहती है, इसलिए 70% of the time iron fly में हमें कोई ऐसी एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती एंड हम उसमें अच्छा पैसा कमा सकते हैं। लेकिन जो बाकी 30% ऑफ द टाइम होता है वो बहुत ज्यादा वॉलेटाइल मार्केट होती है, या तो मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती है या मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करती है या फिर मार्केट दोनों तरफ की मूव दिखाती है, पहले मार्केट बहुत ज्यादा ऊपर जाएगी फिर बहुत ज्यादा फॉल कर जाएगी। वो जो 30% ऑफ द टाइम की मूव होती है जो बहुत ज्यादा वाइल्ड होती है, उसको आप कैसे संभाल सकते हैं आज की वीडियो में हम वो देखने वाले हैं। गाइज इससे पहले मैंने आयरन फ्लाई की ऑलरेडी एक स्ट्रैटेजी की वीडियो डाल दी है, अगर आपने वो नहीं देखी सबसे पहले जाइए एंड वो देख लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा एंड ऊपर भी आपको कहीं आई बटन मिल जाएगा, उस पर जाके आप वो देख लीजिए। उस वीडियो में मैंने आयरन फ्लाई की डिटेल्ड एकदम यहाँ पे स्ट्रेटजी समझाई है एंड उसी सेम स्ट्रेटजी को आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे वर्स्ट के सिनेरियो में हम यहाँ पे हैंडल कर सकते हैं सिचुएशन। सो अब ये वीडियो कैसे रहने वाली है, सबसे पहले हम इसमें अलग अलग सिचुएशंस देखेंगे। मैं आपको ट्रेडिंग व्यू पे दिखाऊंगा कि कौन सी अलग अलग सिचुएशंस हैं जहां पे मार्केट ने कितनी बड़ी बड़ी मूव की है एंड then वही सेम सिचुएशन को मैं एल्गो टेस्ट पे जाके उसको मैं आपको पूरा आयरन फ्लाई क्रिएट करके दिखाऊंगा। उसमें हम सारी एडजस्टमेंट देखेंगे एंड देखेंगे कि वर्स्ट के सिनेरियो में भी हम कैसे उसको बहुत ही आसानी से मैनेज कर सकते हैं। सो अब इस वीडियो में मैं तीन अलग अलग सिचुएशंस लेने वाला हूं। सबसे पहली सिचुएशन हम लेंगे जहां पे मार्केट 700 पॉइंट कंटिन्यूसली फॉल करती है। दूसरी सिचुएशन हम लेंगे जहां पे मार्केट कंटिन्यूसली 600 पॉइंट के ऊपर मूव दिखाती है एंड तीसरी सिचुएशन लेंगे जहां पे मार्केट पहले 250 पॉइंट्स ऊपर जाती है फिर 850 पॉइंट्स कंटिन्यूसली फॉल करती है। गाइज ये जो 600-700 पॉइंट की मैं मूव बता रहा हूं ये बैंक निफ्टी में नहीं है, ये निफ्टी में है एंड निफ्टी में अगर 600-700 पॉइंट की मूव एक हफ्ते में आ रही है वो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है एंड आपको हर हफ्ते वो देखने को नहीं मिलने वाला। इसीलिए हर हफ्ते आपको पैसा तो बनेगा ही, लेकिन कुछ ऐसे एक आध हफ्ते आ सकते हैं जहां पे इतनी बड़ी बड़ी मूव हो एंड उसी वीक को हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो सबसे पहला जो हम सिचुएशन लेने वाले हैं वो है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर की एक्सपायरी। तो सबसे पहले मैं एक बार चार्ट पे आपको लेके चलता हूँ एंड ये 15 मिनट्स का ही मैंने चार्ट खोल रखा है ताकि आपको एकदम समझ आ जाए इसमें। तो सबसे पहले हम सिचुएशन लेने वाले हैं ये 20 अक्टूबर से लेके 26 अक्टूबर थर्सडे को जो निफ्टी की वीकली एक्सपायरी होती है वहां तक फॉल की है।
सो अगर मैं आपको पॉइंट वाइज बताऊं, वेल स्ट्रैटेजी हम एग्जैक्टली 2:30 पे ही डालेंगे एंड फ्राइडे के दिन हम डालेंगे एंड इसको हम कंटिन्यूसली थर्सडे तक इसको डील करेंगे जो 700 पॉइंट हो जाता है। सो मार्केट 700 पॉइंट कंटिन्यूसली फॉल की है एंड इस फॉल को आप देखते हैं कि कैसे हम इसको हैंडल कर सकते हैं। सो, मैं आ गया हूँ एल्गो टेस्ट के प्लेटफॉर्म पे। गाइज अभी तक जिन्होंने भी एल्गो टेस्ट के प्लेटफॉर्म में लॉगिन नहीं किया फटाफट जाके लॉगिन कर लीजिए, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही आपको लिंक मिल जाएगा। सो, अब यहाँ पे जो हम डेट लेने वाले हैं, स्टार्टिंग डेट, वो है अक्टूबर ट्वेंटियथ। एंड ये मैं स्टार्ट से बता रहा हूँ कि आप आयरन फ्लाई कैसे क्रिएट कर सकते हैं एंड उसको वर्स्ट के सिनेरियो में कैसे हैंडल कर सकते हैं। तो एक्सपायरी हम इसकी ट्वेंटी सिक्स अक्टूबर की लेंगे एंड जो टाइम हम इसमें लेंगे वो है 2:30। अब गाइस 2:30 मैं क्यों ले रहा हूँ, ये मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया है आपको कि फ्राइडे को मॉर्निंग में अगर आप ट्रेड लेंगे देन बहुत ज्यादा चांस है कि मार्केट एक तरफ की ट्रेंडिंग मूव दिखा सकती है, जिसकी वजह से पहले दिन ही हमें यहाँ पे एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। इसलिए हम almost at the end of the day पे ही यहाँ पे फ्राइडे में ट्रेड प्लेस कर रहे हैं for the next week Thursday. So अब यहाँ पे 20 अक्टूबर से ये स्टार्टिंग डेट है एंड 26 अक्टूबर की यहाँ पे एक्सपायरी है, जिसमें एट द मनी है 19,950। अब यहाँ पे मैं पहले बेसिक आयरन फ्लाई क्रिएट कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम एक call option and put option sell करेंगे, ठीक है। अब आयरन फ्लाई में यही होता है कि पहले आपको एट द मनी का call and put option sell करना पड़ता है एंड उसका जो भी यहाँ पे ब्रेक इवन आए उसको आप बाय कर लीजिए। सो नीचे की तरफ ब्रेक इवन है 19,360, ऊपर की तरफ ब्रेक इवन है 19,740। तो इसका जो नियरेस्ट स्ट्राइक है वो है 19,350 एंड 19,750। सो अब ऊपर की तरफ 19,750 हमने किया बाय एंड नीचे की तरफ 19,350 हमने किया बाय। सो अभी आपकी परफेक्ट आयरन फ्लाई बन चुकी है, जहां पे आप देखिए मैक्सिमम जो आपका लॉस है वो 1600 रुपीज है, मैक्सिमम प्रॉफिट आपका 3300 रुपीज है, जिसमें आपका मार्जिन अराउंड 28,000 रुपीज लगने वाला है। अब गाइस जो मैंने आयरन फ्लाई की वीडियो पहले शूट की थी तब तक यहाँ पे जो निफ्टी का लॉट साइज था वो 50 का था, लेकिन अब वो लॉट साइज 25 का हो चुका है, वो लॉट साइज रिड्यूस हो चुका है, इसीलिए आपका मार्जिन भी अब कम हो चुका है। एंड इसी वजह से जो मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि आपका यहाँ पे टारगेट 2000 रुपये होना चाहिए स्ट्रेटजी में, अब वो हमारा टारगेट भी कम हो जाएगा। अगर आपको 1200 से 1300 रुपए मिलते हैं आप यहाँ पे अपनी ट्रेड क्लोज भी कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ये एक परफेक्ट आयरन फ्लाई बन चुकी है जहां पे हमारी रेंज आ चुकी है 19,470 नीचे की तरफ एंड 19,684 ऊपर की तरफ। अब ये परफेक्ट आयरन फ्लाई बन चुकी है। अब यहाँ पे अगर मार्केट ये जो ग्रीन यहाँ पे टेंट है अगर इसके बाहर आएगी तो हम यहाँ पे एडजस्टमेंट करेंगे, अगर बाहर नहीं आएगी एक्सपायरी तक देन इसको हम होल्ड करके चलेंगे। अब हमारे पास दो सिचुएशन है। सिचुएशन नंबर वन, अगर मार्केट ग्रीन टेंट के बाहर जाएगी या तो ऊपर या नीचे, हम वहां पे एडजस्टमेंट करेंगे। एंड सिचुएशन नंबर टू, अगर मार्केट कुछ भी नहीं करती एंड हमें जैसे ही 1200 से 1300 रुपए मिलेंगे हम वहां पे अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे एंड हम वेट करेंगे, फिर अगले फ्राइडे को हम अगले थर्सडे के लिए ट्रेड डाल देंगे। सिंपल। सो अब यहाँ पे ना मैं फाइव फाइव मिनट्स में ऑटो प्ले कर देता हूँ एंड लेट्स सी, बिकॉज हमें तो मालूम ही है ना कि मार्केट कंटिन्यूसली 700 पॉइंट फॉल की है, तो ये ऑटो प्ले ही चल रहा है फाइव फाइव मिनट्स का।
ट्वेंटी अक्टूबर फ्राइडे का दिन, पहला दिन ही जहां पे हमने ट्रेड डाली है 3:30 at the end of the day, market exactly वहीं चल रही है एंड इसीलिए हमें total M to M fifty four rupees का यहाँ पे प्रॉफिट भी दिखा रहा है। अब इसको वापस अगले दिन कर देते हैं। सो, अगले दिन भी मार्केट एग्जैक्टली उधर ही ओपन हुई है, 9:30, 9:35 हो रहे हैं एंड हमें ऑलमोस्ट यहाँ पे वन फिफ्टी रुपीज का एमटीएम मिल रहा है। जब तक या तो मार्केट ग्रीन टेंट के बाहर जाए या मार्केट हमें 1200-1300 का यहाँ पे प्रॉफिट दे, उससे पहले हमें यहाँ पे कुछ भी टच नहीं करना है एंड हमें बस पेशेंस के साथ वेट करना है। ये एक वीकली स्ट्रैटेजी है, ये इंटरडे स्ट्रैटेजी नहीं है, इसलिए हमें थोड़ा सा दिमाग शांत रख के इसमें ट्रेड करना पड़ेगा। ऑल राइट, सो अभी मार्केट 19,392 पे आ चुकी है, हमारा रेंज यहाँ पे ब्रेक हो चुका है। हमारा जो ब्रेक इवन नीचे की तरफ रेंज था वो था 19,417, अब उसके नीचे फॉल कर चुकी है। अब यहाँ पे हमें एडजस्टमेंट करनी है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि दो ही सिचुएशन यहाँ पे आएंगी, या तो अगर मार्केट हमारा टेंट ब्रेक करती है ऊपर ही नीचे की तरफ हम उसमें एडजस्टमेंट करेंगे, या फिर अगर हमें 1200-1300 का प्रॉफिट मिलेगा हम वहां पे क्लोज कर देंगे। सिचुएशन नंबर 1 आ चुकी है जहां पे मार्केट नीचे की तरफ उसने ग्रीन टेंट के नीचे क्लोज कर दिया है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, एडजस्टमेंट में जो पुट ऑप्शन हमें यहाँ पे बाय हमने किया था जो हमें प्रॉफिट दे रहा है, देखिए एंट्री हमारी थी 33.8 की एंड अभी वो चल रहा है 71 पे, सो 934 रुपीज हमें ये प्रॉफिट दे रहा है। अब हमें क्या करना है, हमें 100 पॉइंट्स इन द मनी जाके पुट ऑप्शन एक और बाय कर लेना है। सो पुट ऑप्शन पहले हमने 19,350 का यहाँ पे बाय किया था, अब हमें 19,450 का 100 पॉइंट्स जाके यहाँ पे बाय कर लेना है। एंड जो हमारा पुराना पुट ऑप्शन है 19,350 उसको हमें कर देना है स्क्वायर ऑफ। अब इससे क्या होगा, इससे आपका नीचे की तरफ का लॉस जो है वो एकदम कम हो गया। जहां आपको 1600 रुपए के आसपास का लॉस था, अब वही लॉस आपको सिर्फ 600 रुपए का है। एंड यहाँ पे ऊपर की तरफ ना अब जो आपका लॉस है वो आपका बहुत ज्यादा इंक्रीज हो चुका है, वो 3000 रुपए के आसपास आ चुका है। बट वो आप देखिए आपको रेंज कितनी मिल रही है, मैं आपको बताता हूँ एक बार। सो सो ऊपर की तरफ जो ब्रेक इवन है वो है 19,626 माइनस अभी मार्केट चल रही है 19,392। सो ये लगभग 234 पॉइंट्स की आपको रेंज अभी मिल रही है। सो मार्केट को 234 पॉइंट्स ऊपर जाना पड़ेगा तो ही वहां पे आपको लॉस होगा, वरना आपको लॉस नहीं होगा। एंड ये आपको बात समझनी पड़ेगी, अगर मार्केट 232 पॉइंट्स ऊपर जा रही है पहले आपके ये ग्रीन टेंट में आएगी, एंड अगर ये ग्रीन टेंट में एक दिन भी बिता देती है हमारा यहाँ पे प्रॉफिट यहाँ पे मिल जाएगा हमें एंड हम हमारी ट्रेड क्लोज कर देंगे। सो बस यही सिंपल सी एडजस्टमेंट है, आपको और कुछ नहीं करना है। एंड आपको ये भी कंफ्यूजन हो सकता है कि अगर मार्केट बहुत ज्यादा गैप अप खुल जाए एंड ऊपर की तरफ चले जाए, वो वाली सिचुएशन भी हम देखने वाले हैं इसी वीडियो में, जहां पे मार्केट पहले कंटिन्यूसली ऊपर जाती है फिर रिवर्स हो जाती है, तो आपके सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अब यहाँ पे हमने ये वाली सिचुएशन देखी है जहां पे मार्केट ने ब्रेक इवन के नीचे क्लोज किया एंड हमने यहाँ पे एडजस्टमेंट कर दी है।
आपको ये बात समझनी पड़ेगी, अगर आप नए ट्रेडर हैं ये गलती बिल्कुल मत करिएगा। पहले जो नया पुट है वो पहले बाय कर लीजिए, फिर पुराने पुट को एग्जिट करेगा। अगर आप बाय चांस पहले पुट को एग्जिट कर देते पुराने वाले, देन आपने जो पुट ऑप्शन सेल किया हुआ है वो नेकेड हो जाएगा, मतलब आपको मार्जिन फिर फुल लगने वाला है। इसलिए पहले जो नया पुट ऑप्शन एडजस्टमेंट जो आपको करनी है वो पहले एडजस्टमेंट कर लीजिए, उसके बाद फिर पुराने वाले पुट ऑप्शन को यहाँ पे उसको आप क्लोज करिए। तो अब इसको 15 मिनट्स में हम ऑटो प्ले कर देते हैं एंड लेट्स सी कैसा जाता है। अब अगर मार्केट ऊपर जाएगी देन वो मेरे वापस ग्रीन टेंट में आ जाएगी, देन वहां पे मुझे प्रॉफिट मिल जाएगा। लेकिन अगर by chance market continuously fall भी कर जाती है, मुझे ऐसी कोई भी टेंशन नहीं है, बिकॉज मुझे मालूम है मैक्सिमम जो मुझे लॉस होने वाला है वो छह सौ रुपये ही होने वाला है एंड इतना देने के लिए मैं तैयार हूं मार्केट में, because seventy percent of the time तो मार्केट साइडवेज ही रहने वाली है ना, जिसमें मुझे अच्छा पैसा बनेगा। बस ये thirty percent of the time की दिक्कत रहती है जहां पे बड़ा बड़ा लॉसेज हो सकता है। सो हमने वो बड़े लॉसेज को भी यहाँ पे कर्व कर लिया है। So twenty six of April Thursday का दिन हम एकदम एक्सपायरी के एंड पे आ चुके हैं एंड हमें इस सिचुएशन में कितना मैक्सिमम लॉस हुआ है, सिर्फ छह सौ रुपए का लॉस हुआ है। बट मार्केट कितना ज्यादा फॉल किया ये भी तो आप देखिए ना। मार्केट इस लेवल से, फ्राइडे हमने ट्रेड डाली थी 230 पे, इस लेवल से मार्केट कंटिन्यूसली ऑलमोस्ट 700 पॉइंट फॉल की है। तो 700 पॉइंट कंटिन्यूसली फॉल करने के बाद भी अगर आप सिर्फ 600 रुपए के यहाँ पे लॉस में अपनी ट्रेड क्लोज कर रहे हैं, which is very very good. And अगर आप ऐसा कर सकते हैं देन साइडवेज मार्केट में तो हमें बहुत अच्छा पैसा मिलने ही वाला है ना, जहां पे हम 1200 से 1300 रुपए यहाँ पे लेने वाले हैं एंड लॉस हमें यहाँ पे कम हो रहा है, तो हमारा रिस्क टू रिवॉर्ड भी हमें बहुत ज्यादा फेवरेबल मिल रहा है। ठीक है, अब ये थी सिचुएशन नंबर वन जहां पे हमने देख लिया अगर मार्केट फॉल करती है हम इस सिचुएशन को कंट्रोल कर सकते हैं। अब देख लेते हैं सिचुएशन नंबर टू जो है फर्स्ट ऑफ दिसंबर से लेके सेवेंथ ऑफ दिसंबर की। वेल, इसमें मार्केट बहुत ज्यादा गैप अप खुली थी, जहां पे फर्स्ट ऑफ दिसंबर फ्राइडे को हमने ट्रेड डाली है एंड अगले ही दिन मार्केट कितनी बड़ी गैप अप हुई है। अगर मैं आपको पॉइंट वाइज बताऊं देन आप यहाँ पे देखेंगे लगभग 300 पॉइंट। गाइज निफ्टी में अगर 300 पॉइंट का गैप अप है देन वो बहुत ज्यादा बड़ा होता है। एंड ये सिचुएशन देख के एटलीस्ट आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा कि अगर मार्केट में बहुत ज्यादा बड़े गैप अप गैप डाउन हो जाए तो उस सिचुएशन को आप कैसे हैंडल करेंगे। तो अब यहाँ पे फ्राइडे के दिन 2:30 पे हमने ट्रेड डाली एंड हम इसको थर्सडे तक लेके जाएंगे एंड थर्सडे तक मार्केट ने हाईएस्ट कितना बनाया है, 700 पॉइंट कंटिन्यूसली ऊपर गई है। तो अब ये वाली सिचुएशन देख लेते हैं कि कैसे इसको हैंडल किया जाएगा। सो फर्स्ट ऑफ दिसंबर को ट्रेड डालेंगे फॉर द सेवेंथ ऑफ दिसंबर. तो अभी जो पुरानी ट्रेड है इसको मैं क्लोज कर देता हूं एंड अब यहाँ पे फर्स्ट ऑफ दिसंबर फ्राइडे के दिन हम ट्रेड डालेंगे for seventh of December expiry and वापस से इसको 2:30 पे ही रखेंगे। गाइस टाइम का ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको 2:30 पे ही करना है, आप इसको 2:45 पे भी कर सकते हैं, 3 बजे भी कर सकते हैं। बट यही है कि अगर आप एक टाइम फिक्स कर लेंगे ना देन आपका माइंड उस चीज के लिए फिक्स हो जाएगा एंड आपको मालूम है कि 2:30 पे ही आपको ट्रेड प्लेस करनी है, तो वो इतनी ज्यादा कंफ्यूजन नहीं रहेगी। तो अभी यहाँ पे 20,250 का एट द मनी चल रहा है, इसको हम सेल कर देते हैं एंड ब्रेक इवन जिसके हैं 20,000 एंड 20,500। सो 20,500 ऊपर की तरफ बाई किया मैंने एंड ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज नीचे की तरफ बाय किया। वापस से ये एक परफेक्ट आयरन फ्लाई बन चुकी है, जहाँ पे मैक्स प्रॉफिट हमारा फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड है, मैक्स लॉस हमारा एटीन हंड्रेड रुपीज है, अप्रॉक्स मार्जिन आपका तीस हजार के अंदर ही है एंड आपकी ब्रेक इवन आ गई है ट्वेंटी थाउजेंड सेवेंटी सिक्स नीचे की तरफ, ट्वेंटी थाउजेंड फोर ट्वेंटी फाइव ऊपर की तरफ। अब इसको वापस से फाइव फाइव मिनट ऑटो प्ले करते हैं एंड देखते हैं कैसा जाएगा। एंड ये सिचुएशन हमें ऑब्वियसली पहले ही मालूम है ना, हमने देखा हुआ है कि मार्केट कितना बड़ा गैप अप खुलती है। उस सिचुएशन को भी देखते हैं कि कैसे हैंडल कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ दिसंबर को थ्री थर्टी पे मार्केट twenty thousand two fifty five पे चल रहा था एंड उसके अगले ही फाइव मिनट्स में मार्केट आती है ट्वेंटी थाउजेंड फाइव ट्वेंटी एट पे। सो लगभग around two eighty points market gap up खुलती है एंड अभी आपको यहाँ पे सात सौ रुपये नुकसान हो रहा है। सो पहले जो आपको थ्री फिफ्टी रुपीज का प्रॉफिट हो रहा था, अब वो सात सौ रुपये आपका नुकसान में कन्वर्ट हो चुका है। एंड ओपनिंग पे ही मार्केट में हमें यहाँ पे एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी बिकॉज काफी ज्यादा हमारे ब्रेक इवन के दूर जा चुकी है मार्केट। सो अब यहाँ पे वापस हम वही चीज करेंगे, हमें अपना कॉल ऑप्शन जो हमारा बाय था उसको हमें सेल करना है एंड हमें एक नया कॉल ऑप्शन यहाँ पे बाय करना है। अब मैं आपको क्यों बता रहा था कि पहले आपको नया कॉल ऑप्शन बाय कर लीजिए। अभी आप देखिए आपका मार्जिन थर्टी थाउजेंड के अंदर लग रहा है, लेकिन अगर यहाँ पे आप मान लो जो, जो आपका कॉल ऑप्शन है, जो आपका पुराना कॉल ऑप्शन है, अगर उसको आप पहले एग्जिट कर देंगे देन आपका मार्जिन वो इंक्रीज होकर देखिए अप्रॉक्स मार्जिन आपका एट्टी टू थाउजेंड हो जाएगा। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो पुराना वाला कॉल ऑप्शन है उसको पहले एग्जिट मत करिए, पहले नया वाला जो एडजस्टमेंट आपको करनी है पहले उसको बाय कर लीजिए। सो ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड था, अब हम इसको ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड ले लेंगे जो वन नाइनटी नाइन रुपीज का हमें मिल रहा है। ठीक है, आप देखो आपका मार्जिन उतना ही है, अभी तीस हजार के नीचे ही है। अब एंड जो पुराना वाला कॉल ऑप्शन है उसको हम कर देंगे स्क्वायर ऑफ, तो आपका तीस हजार के अंदर ही मार्जिन रहता है हमेशा। एंड यहाँ पे आप बहुत ही आराम से एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं। अब आपका यहाँ पे ऊपर की तरफ जो लॉस है वो कम हो चुका है, पहले जो अठारह सौ से उन्नीस सौ रुपए था वो अब सिर्फ हजार रुपए का रह चुका है, लेकिन नीचे की तरफ वापस से अभी आपका लॉस बढ़ चुका है। बट ये कितना दूर है मार्केट से आप ये भी तो देखिए, ट्वेंटी थाउजेंड फाइव ट्वेंटी एट पे मार्केट चल रही है, माइनस जो आपकी नीचे की तरफ की रेंज है वो है twenty thousand one forty two. So लगभग थ्री एटी सिक्स पॉइंट मार्केट को फॉल करना पड़ेगा तो ही वो आपके लॉस में आएगा, तो ही आपको साढ़े तीन हजार का लॉस होगा। एंड वो लॉस से पहले भी पहले ग्रीन टेंट में आएगा जो हमें प्रॉफिट भी दे देगा। एंड इसकी अगली सिचुएशन में हम ये भी देखेंगे कि मार्केट रिवर्स हो जाएगी तो उसमें कैसे एडजस्टमेंट की जाती है। अब इसको मैं वापस से फिफ्टीन मिनट्स ऑटो प्ले कर देता हूँ एंड इसमें अब हम देखेंगे। अब यहाँ पे हमें एकदम रिलैक्स रहना है, हमें यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है बिकॉज हमें मालूम है कि मार्केट हमारी रेंज के बाहर आ चुकी है। यहाँ पे अब अगर मार्केट कितनी भी ऊपर चली जाए हमें मालूम है कि मैक्सिमम जो हमें लॉस होने वाला है वो हजार रुपये होने वाला है, इसलिए हमें ऐसी कोई टेंशन नहीं है। एंड हमें यह भी मालूम है कि अगर मार्केट रिवर्स हो जाती है देन पहले वो हमारे ग्रीन टेंट में आएगी, जहां पे जैसे ही हमें बारह सौ से तेरह सौ रुपए मिलेंगे हम वहां पे अपनी ट्रेड क्लोज भी कर देंगे। सो ट्यूसडे का मॉर्निंग स्टार्ट हो चुका है एंड अभी भी मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती जा रही है, बट उससे हमें कोई परवाह नहीं है बिकॉज मैक्सिमम जो हमें लॉस हो सकता है वो हजार रुपए ही हो सकता है। ऑल राइट, सो थर्सडे का दिन आ चुका है, it's nine fifty already and यहाँ पे मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती जा रही है, ट्वेंटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे भी आ चुकी है।
बट हमें कोई ऐसी टेंशन नहीं है, इसलिए हम इसको at the end of the day तक होल्ड करके देख सकते हैं। सो सेवेंथ ऑफ दिसंबर की एक्सपायरी का एकदम एंड पे आ चुके हैं, 320 हो रहे हैं एंड यहाँ पे मार्केट 20,900 पे आ चुकी है। अब आप खुद देखिए, हमने 20,250 का कॉल ऑप्शन सेल किया था जब फ्राइडे 230 मार्केट 20,250 पे चल रही थी। 20,250 से मार्केट 20,910 पे आ चुकी है, साढ़े सात सौ पॉइंट से भी ज्यादा फॉल की है मार्केट कंटिन्यूसली। इवन देन यहाँ पे हमें सिर्फ हजार रुपए का नुकसान हुआ है। एंड इसलिए मैं शुरू से बता रहा हूं, अगर मार्केट एक तरफ की डायरेक्शनल मूव भी दिखा देती है, हमें कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली, बिकॉज हमारा लॉस हम बहुत ज्यादा उसको उसको मिनिमाइज कर सकते हैं, ताकि हम यहाँ पे जब भी हमें प्रॉफिट होगा हम इसमें अच्छा प्रॉफिट में निकलेंगे। ठीक है, तो अब ये वाली सिचुएशन भी हमने देख ली जहां पे मार्केट इस लेवल से कंटिन्यूसली ऊपर जाती है, साढ़े सात सौ साढ़े सात सौ पॉइंट कंटिन्यूसली ऊपर जाती है, बड़ा बड़ा गैप अप भी दिखाती है, तो भी यहाँ पे हमने बहुत ही आसानी से अपनी स्ट्रैटेजी को मैनेज कर लिया है। अब हम यहाँ पे एक और सिचुएशन देखने वाले हैं जहां पे मार्केट ना रिवर्स हो रही है। पहले मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती है, फिर मार्केट कंटिन्यूसली फॉल कर जाती है। वही आपका अब डाउट रहेगा ना, बिकॉज हमने नीचे की तरफ का देख लिया, मार्केट अगर कंटिन्यूसली फॉल करती है उसको कैसे हैंडल किया जाएगा वो आपको समझ आ गया। मार्केट अगर कंटिन्यूसली ऊपर जाएगी वो आपको वो कैसे हैंडल करना है वो भी आपने समझ लिया। अब तीसरी चीज बस यही समझनी है कि मान लो मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जा रही है, हमने ऊपर की एडजस्टमेंट कर दी, लेकिन व्हाट इफ अगर वहां से मार्केट फिर वापस कंटिन्यूसली फॉल कर जाए, उसको कैसे एडजस्ट किया जाएगा। अब मैं आपको वो चीज दिखा देता हूं, ताकि वो भी अगर आपने समझ लिया देन आयरन फ्लाई की ये वाली स्ट्रेटजी को आपने पूरी अच्छे से समझ लिया एंड आपको और कुछ नहीं है उसमें समझने के लिए। सो, अगली जो सिचुएशन है वो है ट्वेल्थ ऑफ जनवरी से लेके eighteenth of January. Eighteenth of January की इसमें एक्सपायरी रहने वाली है एंड वो सिचुएशन ये वाली है। अब आप ये देखिए मार्केट कितनी ज्यादा पागल हो चुकी थी। ट्वेल्थ ऑफ जनवरी फ्राइडे के दिन हमने ट्रेड ली एंड इस लेवल से मार्केट पहले कंटिन्यूसली ऊपर जाती है 250 पॉइंट्स एंड 250 पॉइंट्स मार्केट ऊपर जाने के बाद फिर कंटिन्यूसली फॉल करती है 850 पॉइंट्स। अब गाइस जो ये वाली सिचुएशन है ना, जो ये वाला वीक मैं आपको दिखाने वाला हूं, ये छह महीने में एक बार ही आएगा, उससे पहले नहीं आएगा, बिकॉज इतनी ज्यादा वॉलेटिलिटी सिर्फ एक हफ्ते में, वो भी निफ्टी जैसे इंडेक्स में, it is not that easy. Nifty one of the most calm index माना जाता है एंड उसमें इतनी ज्यादा वॉलेटिलिटी नहीं होती, इसी वजह से हम निफ्टी में ट्रेड करते हैं आयरन फ्लाई। एंड अगर ऐसी सिचुएशन को भी आप झेल सकते हैं ना, देन आप आयरन फ्लाई पूरे साल ट्रेड कर सकते हैं, आपको कोई भी नहीं रोक सकता। सो अब ये सिचुएशन में ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को मैं ट्रेड प्लेस करूंगा, जहां पे पहले मार्केट ऊपर जाती है, मेरी ऊपर की रेंज ब्रेक करती है, उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करती है एंड मेरी नीचे की तरफ भी रेंज भी ब्रेक कर देती है। सो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी से एटीन्थ ऑफ जनवरी की अब देख लेते हैं। ये पुरानी ट्रेड को मैं कर देता हूं क्लोज। यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ जनवरी हम लेंगे फ्राइडे का दिन, एक्सपायरी रहेगी eighteenth of January, entry time exactly 2:20 हम लेने वाले हैं।
सो यहाँ पे एग्जैक्टली एट द मनी चल रहा है 21,900। इसके मैं एट द मनी का कॉल एंड पुट ऑप्शन मैंने किया सेल एंड अब यहाँ पे ब्रेक इवन आए 21,623 एंड 22,177। सो इसके ब्रेक इवन बाय कर लेते हैं। ऊपर की तरफ है 22,150 एंड नीचे की तरफ है 21,650। सो अब ये वापस से परफेक्ट आयरन फ्लाई बन चुकी है। यहाँ पे ऊपर एंड नीचे की तरफ मैक्सिमम जो हमें लॉस है वो अठारह सौ रुपए है, मैक्स प्रॉफिट हमारा फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज है, मार्जिन आपका तीस हजार के अंदर ही लगने वाला है एंड ब्रेक इवन भी आपकी आ चुकी है। अब इसको वापस से फाइव मिनट ऑटो प्ले करते हैं एंड लेट्स सी कैसा जाता है ये। मार्केट जब भी हमारी रेंज ब्रेकआउट करेगी जिस भी तरफ, वहां पे हम एडजस्टमेंट करेंगे। हम बस तब तक पेशेंस के साथ हमारा टारगेट का वेट करेंगे। All right, so it is three thirty, twelfth of January, जिस दिन हमने ट्रेड डाली थी, मार्केट मार्केट एग्जैक्टली वहीं पे है एंड हमारा हम एंड हमें इसमें वन ट्वेंटी वन रुपीज का यहाँ पे प्रॉफिट मिल रहा है। गाइज अब आई होप आपको ये चीज भी समझ आ रही होगी कि क्यों मैंने टू थर्टी का टाइम लिया फ्राइडे को, because 95% of the time Friday का दिन मार्केट वहीं रहेगी एंड वो एक घंटे का थीटा डीके आपको अच्छा खासा मिल जाता है। तो आप अब देखिए एक सौ इक्कीस रुपए आपको ऑलरेडी मिल रहे हैं। सो 95% ऑफ द टाइम ऐसे ही रहता है मार्केट में, जहाँ पे 2:30 से 3:30 का जो एक घंटे का टाइम है वो मार्केट आपकी रेंज में रहेगी एंड आपको अच्छा थीटा डीके दे देती है। एंड अगले दिन मार्केट 22,053 पे आ चुकी है, लेकिन इसने अभी तक हमारा रेंज ब्रेकआउट नहीं किया है, इसलिए हम यहाँ पे अभी तक कोई एडजस्टमेंट नहीं करेंगे। जैसी रेंज ब्रेकआउट होगी हम यहाँ पे एडजस्टमेंट करेंगे। All right, so it is almost at the end of the day, fifteenth of January Monday का दिन 2:58 हो रहे हैं एंड मार्केट ने हमारी रेंज अच्छी खासी ब्रेकआउट कर दी है। 22,078 की हमारी ऊपर की तरफ रेंज थी एंड मार्केट 22,096 पे आ चुकी है। सो, अभी मार्केट ऊपर की तरफ यहाँ पे रेंज ब्रेकआउट की है, तो अब हमें यहाँ पे क्या करना है, हमें यहाँ पे कॉल ऑप्शन में एडजस्टमेंट करनी है। सो कॉल ऑप्शन जो हमारा बाय था वो 22,150 था। अब हमें यहाँ पे पहले कॉल ऑप्शन जो 22,150 का है उसको 100 पॉइंट्स अंदर लेके आएंगे एंड जो पुराना वाला कॉल ऑप्शन है उसको हम कर देंगे स्क्वायर ऑफ। अब इससे क्या होगा, हमारा ऊपर की तरफ जो लॉस है वो एकदम कर्व हो चुका है, सिर्फ सेवन फिफ्टी रुपीज का हमारे यहाँ पे लॉस बचा है। एंड नीचे की तरफ हमारे पास कितनी रेंज है, अभी मार्केट चल रही है 22,096 माइनस नीचे की तरफ रेंज है 21,780। सो हमें नीचे की तरफ हमारे पास 316 पॉइंट की रेंज है। अब मार्केट हमें ये मालूम है कि मार्केट अगर कंटिन्यूसली ऊपर जाएगी हमें यहाँ पे मैक्सिमम सेवन फिफ्टी रुपीज का ही लॉस है एंड अगर मार्केट रिवर्स होती है तो हमें मैक्सिमम जो लॉस है नीचे की तरफ वो थ्री थाउजेंड टू फिफ्टी रुपीज है। बट अगर मार्केट रिवर्स जाएगी देन उसमें भी हम देखेंगे कि हम कैसे एडजस्टमेंट कर सकते हैं एंड उस लॉस को भी हम कम से कम कर सकते हैं। अब वापस इसको ऑटो प्ले कर देते हैं एंड लेट्स सी कैसा जाता है। अगर मार्केट ऊपर ही रहेगी तो हमें साढ़े सात सौ का लॉस है, अगर मार्केट रिवर्स होती है हमारे टेंट में आएगी देन हमें यहाँ पे जैसे ही बारह सौ रुपये मिलेंगे हम यहाँ पे अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। लेकिन अगर मार्केट और ज्यादा फॉल करने लग जाती है देन वहां पे भी हम एडजस्टमेंट करके उस सिचुएशन को हम अवॉइड कर सकते हैं।
सो सिक्सटीन ऑफ जनवरी ट्यूसडे का दिन 3:28 हो रहे हैं, हम almost at the end of the day पे आ चुके हैं। हमारा total M to M fifty eight rupees सिर्फ नेगेटिव है। ऐसा इसलिए हुआ है बिकॉज मार्केट हमारे टेंट के पास आती जा रही है। जितना मार्केट हमारे टेंट के पास आती जाएगी, हमें वहां पे प्रॉफिट की पोटेंशियल हमारी ज्यादा हो जाएगी। वापस ऑटो प्ले करते हैं एंड अगले दिन देखते हैं। एंड अब अगले दिन ही देखिए मार्केट कितना ज्यादा बड़ा गैप डाउन खुला है। वेल, इसे प्रीवियस डे पे 3:30 पे मार्केट चल रही थी 22,031 एंड उसके अगले ही 5 मिनट मतलब अगले दिन मार्केट आ गई 21,846। सो लगभग 200 पॉइंट के आसपास निफ्टी गैप डाउन खुली है। एंड अब इस सिचुएशन में हमें ये वाला डर आ गया कि हमारा ऊपर की तरफ तो लॉस हमारा कवर्ड है, सिर्फ 750 रुपए है, बट what if अगर मार्केट रिवर्स हो जाए एंड मार्केट नीचे की तरफ फॉल कर जाए। अब वो सिचुएशन देख लेते हैं। एंड यहाँ पे अब अगर नीचे की तरफ भी मार्केट यहाँ पे ब्रेक होगी, हमारा नीचे की तरफ ब्रेक इवन जो है उसको क्लोज करेगी नीचे की तरफ, देन वहां पे भी हमें एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। ऑल राइट, सो अब नीचे की तरफ भी हमारा यहाँ पे ब्रेक इवन जो है उसके नीचे क्लोज कर दिया है। अब जो मैं यहाँ पे एडजस्टमेंट करूंगा, इसके बाद आई होप आप सभी के डाउट क्लियर हो जाएंगे, बिकॉज सबको यही डाउट था ना, अगर हमने एक तरफ की यहाँ पे एडजस्टमेंट कर ली है तो हमारा उस तरफ का तो यहाँ पे जो लॉस है वो कम हो चुका है, लेकिन अगर मार्केट रिवर्स हो गई तो हमें दिक्कत है। अब इस सिचुएशन में मार्केट कंप्लीटली रिवर्स हो गई, पहले ऊपर जा रही थी अब कंप्लीटली रिवर्स हो गई। अब इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे, हम वही सेम एडजस्टमेंट को फॉलो करेंगे, बिकॉज हमारे पास कैपिटल लिमिटेड ही है, हमारे पास उतनी कैपिटल है, हम और कुछ भी नहीं करने वाले। सो पुट ऑप्शन आप देखेंगे तो 21,650 का हमने यहाँ पे बाय किया था। अब हम इसमें 100 पॉइंट्स और इन द मनी जाएंगे। सो 20,750 का हम इसको करेंगे बाय एंड 20,650 को हम कर देंगे स्क्वायर ऑफ। सो अब हमने यहाँ पे 21,750 का पुट ऑप्शन, नया पुट ऑप्शन यहाँ पे एडजस्टमेंट कर लिया है। एंड जो मैक्सिमम जो आपको लॉस होने वाला है वो सिक्सटीन थाउजेंड, वो सिक्सटीन हंड्रेड फोर्टी वन रुपीज है, मार्केट कहीं भी चली जाए। बट हम इतना भी लॉस लेने के तैयार नहीं है। एंड हमें मालूम है कि जो ऊपर की तरफ अभी भी हमारे पास रेंज है वह 21,984 माइनस अभी मार्केट चल रही है 21,740। सो ये लगभग हमारे पास 244 पॉइंट्स की रेंज है। सो अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जो हमारा 1600 रुपए का हमें नुकसान दिख रहा है उसको अगर हमें और कम करना है, अगर मार्केट इस लेवल से कंटिन्यूसली फॉल करती जाती है, इसको मैंने ऑटो प्ले कर दिया है, आप देखते रहिएगा, अगर मार्केट और ज्यादा फॉल करती है एंड जो नया पुट ऑप्शन हमने यहाँ पे बाय किया 21,750, अगर हमें ये प्रॉफिट दे रहा है देन इसको हम और 50 पॉइंट अंदर खींच लेंगे ताकि हमारा जो नीचे की तरफ का लॉस है वो और ज्यादा कम हो जाए। सो अब आप ये देखिए अभी 11:45 हो रहे हैं एंड 21,750 का जो पुट ऑप्शन है वो 117 का हो चुका है, 1000 रुपए का हमें यहाँ पे प्रॉफिट दे रहा है। अब हम क्या कर सकते हैं, हमें मालूम है कि अगर मार्केट रिवर्स होगी देन हम वही सेम एडजस्टमेंट फॉलो कर लेंगे, बट इतना ज्यादा आसान नहीं है मार्केट के लिए कि मार्केट बार बार 500-500 पॉइंट रिवर्स करती जाए। तो अब हम नीचे की तरफ का यहाँ पे जो लॉस है उसको और कम कर सकते हैं। वो हम कैसे करेंगे, अभी हमने 21,750 का पुट ऑप्शन यहाँ पे बाय किया है, हम इसको और 50 पॉइंट अंदर लेके जा सकते हैं एंड 21,750 को हम एग्जिट कर देंगे। अब नीचे की तरफ जो हमारा लॉस है वो सिर्फ यहाँ पे 1200 रुपए का रहता है एंड ऊपर की तरफ जो लॉस है वो हमारा 2400 का है। बट ऊपर की तरफ मार्केट आने कितनी ज्यादा पॉसिबिलिटी है ये तो आपको देखना पड़ेगा ना।
बिकॉज अभी मार्केट चल रही है 21,953 माइनस जो अभी मार्केट चल रही है वो है 21,685। सो लगभग 268 पॉइंट्स निफ्टी को और ऊपर जाना पड़ेगा तो हमें वहां पे नुकसान होगा, बट वो इतना ज्यादा पॉसिबिलिटी नहीं है। एंड इसीलिए हमने यहाँ पे नीचे की तरफ का लॉस और कम कर दिया, जो हमें यहाँ पे 1600-1700 रुपये हो रहा था हमने उसको 1200 रुपये कर दिया। एंड अब इतना लॉस लेने के लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा। एंड यहाँ पे इसको मैं वापस ऑटो प्ले कर देता हूँ। एंड अब इसको हम देखेंगे at the end of the day तक कैसा रहता है। एंड आपको ये एडजस्टमेंट सिर्फ दो बार ही करनी है मैक्सिमम, उससे ज्यादा नहीं करनी। पहले आप 100 पॉइंट अंदर लेके आइए इन द मनी. अगर आपको लगता है कि आपकी ऑपोजिट साइड का रूम आपके पास है, देन आप और मैक्सिमम सिर्फ 50 पॉइंट ही लेके आइए, उससे ज्यादा अंदर मत लाइएगा बिकॉज देन उसमें आपको दिक्कत हो सकती है। तो मार्केट कहीं भी चली जाए, देखिए थर्सडे का दिन आ चुका है, एकदम, एकदम एक्सपायरी वाला दिन ही है, मार्केट कहीं भी चली जाए हमें इसमें कोई भी टेंशन नहीं है, बिकॉज हमें मालूम है हमारा मैक्सिमम लॉस कितना हम देने वाले हैं, उससे ज्यादा हमें कभी भी लॉस हो ही नहीं सकता इसमें। All right, so eighteen of January Thursday का दिन, एक्सपायरी का दिन आ चुका है, 3:20 हो रहे हैं। हमें कितना लॉस दिखा रहा है? सिर्फ 1200 रुपए का नुकसान दिखा रहा है हमें। अब आप खुद ही अंदाजा लगाइए कितनी बड़ी मूव हमने मार्केट में झेल ली है। मार्केट में हमने फ्राइडे में एंटर किया था, मार्केट पहले कंटिन्यूसली यहाँ पे 230 पॉइंट ऊपर गई थी, हमने पहले 230 पॉइंट ऊपर मार्केट को झेला एंड ऊपर की तरफ से मार्केट कंटिन्यूसली 850 पॉइंट फॉल की थी। इतना बड़ा मूव भी हमने मार्केट में बहुत ही आसानी से झेल लिया एंड हमें कितना छोटा सा नुकसान हुआ है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, अगर ये स्ट्रैटेजी को आप स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे आपको कोई भी नहीं रोक सकता पैसा कमाने से। एंड आपको ना मेरी बात पे सिर्फ विश्वास नहीं करना है, आप खुद जाइए एल्गो टेस्ट में लॉग इन करिए, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एंड आप खुद उसको बैक टेस्ट करिए, आपको खुद यहाँ पे समझ आएगा कि कितनी अच्छी स्ट्रैटेजी है। एंड 2024 को पूरा आप इसको बैक टेस्ट करके देखिए इंडिविजुअल वीक्स का, आपको खुद समझ आ जाएगा। वेल, ये बात तो आपको समझनी ही पड़ेगी ना कि मार्केट 70% ऑफ द टाइम हमेशा पैसा बना के देती है। वेल, ये जो ये वाले मूव है ना, ये मार्केट में हर हफ्ते नहीं आते, कभी कभार आते हैं। एंड उसके बाद जो भी साइडवेज मूव रहते हैं ना, जैसे ये देखो ये पूरा साइडवेज है, ये पूरा साइडवेज है, ये सारे हफ्ते आपको मार्केट हर हफ्ते यहाँ पे अच्छा पैसा बना के देने वाली है। एंड जो ऐसे वाले मूव आते हैं ये बहुत कम आते हैं मार्केट में, एंड अगर हम उनको भी झेल सकते हैं देन हमें कौन ही रोक सकता है पैसा कमाने से। 30% ऑफ द टाइम जो मार्केट बहुत ज्यादा क्रेजी हो जाती है उसको भी हमने यहाँ पे पूरी वीडियो में देख लिया कि कैसे आप मैनेज कर सकते हैं। अगर मार्केट कंटिन्यूसली फॉल करे, मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाए या मार्केट जिग जैग मूव बनाए ऊपर नीचे बार बार, तीनों ही सिचुएशन को हमने बहुत ही आसानी से देख लिया है कि कैसे आप अपने लॉसेस को लिमिट में रख के कैसे उसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। गाइज आई नो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी बन गई है, बट अगर आप अभी तक वीडियो में टिके हुए हैं देन डेफिनेटली आप बहुत ज्यादा सीरियस है स्टॉक मार्केट को लेके, ट्रेडिंग को लेके, एंड डेफिनेटली आपने कुछ ना कुछ सीखा है। अगर आपको यही सेम स्ट्रैटेजी के बारे में कोई भी डाउट है, एक बार वापस आप वीडियो जाके देखिए पूरी। उसके बावजूद अगर आपको कोई डाउट है आप मेरे से बेझिझक कभी भी कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will be more than happy to answer all your queries, जो भी आपका डाउट है इसके बारे में। So that's it about this video, यही था आज की स्ट्रैटेजी के बारे में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला हो। Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.